साथियो नमस्कार, साथियो आज हम बात करेंगे साथ भाग्य साली जादूई पोधों की, जिन में पहला पोधा है हमारा तुलसी, जो हर घर में पाया जाता है, आयूर वेद और वास्तू में इसकी बहुत मान्यता है, विश्नु का प्रिय पोधा है, और इस पर लक्ष्मी का वास माना जाता है, इस पोधे की पूजा की जाती है, कम देख वाला वाला पोधा है, जादा ठंड और चिलचलाती धूप से इसे बचाना होता है, इसकी मंजरी को समय समय पर काटते रहिए, मेडियम ब्राइट सनलाइट में ये बहुत अच्छा चलता है, तुलसी को घर मे उत्तर पूर दिसा में यानि इशान कौन में लखना चाहिए, दूसरा जादोई पोधा है लकी बैंबू, बहुत ही पॉपुलर और सुप पोधा है लकी बैंबू, लक पीस और प्रोस्पेरिटी का प्रतीक बना जाता है, तीन लेयर वाला लकी बैंबू सबसे सुप माना जाता है, इसकी तीनों लेयर पर लाल रिबन चरू पानना चाहिए, यह पानी और मिट्टी दोनों में उगाया जा सकता है, पानी को इसके बदलते रहना चाहिए, कोई स्टैम अगर काली पड़ जाए तो उसे निकाल देना चाहिए, तो फिर लकी बैंबू बहुत अच्छ चलता है, तीसरा मैजिक प्लांट है, मनी प्लांट, अर्थ से जुड़ा पोधा है, बहुत पॉपलर पोधा है, घर से निगेटिविटी को दूर करने वाला पोधा है, मिट्टी और पानी दोनों में हो जाता है, ब्राइट, इंडोर, इंडारेक्ट सनलाइट में अच्छा चलता है, ज्यादा ठंड और तेज धूप से इसे बचाना होता है, बेल वाला पोधा है, और इसका उपर बढ़ना उन्नती का परदीक माना जाता है, हरा भरा मनी प्लांट, सुभ माना जाता है, हरा पत्तों को हटा देना चाहिए, इसको उपर चड़ाना चाहिए, जमीन प हो है ऐलोवेरा, ऐलोवेरा एक मेडिसनल प्लांट है, हेर और इसकिन केर के लिए बहुत फायदेमंद है, इसे ओवर वाटरिंग से बचाना है, ज्यादा पानी नहीं देना है, ये घर में पोजिटिविटी लाता है, और इसे नौर्थ इस्ट दिसा में लगाना चाहिए, इंडिरेक्ट सनलाइट में रखना चाहिए, कम देखवाल वाला बहुत ही जादूई पोदा है, साथियों पांच वा लकी प्लांट है, इसने एक प्लांट, एर प्यूरिफायर हमारा पोदा है, लो मेंटिनेंस वाला पोदा है, ब्राइट सनलाइट में बहुत अच्छा च चाहिए इसको, छटा जादूई पोदा है रबर प्लांट, वास्तु सास्तर में रबर प्लांट की भी बहुत मान्यता है, लो मेंटिनेंस वाला पोदा है, और इंडिरेक्ट ब्राइट सनलाइट में बहुत अच्छा चलता है, इसकी जो ग्लॉसी चमकिली सी पत्तियां होत पोजिटिविटी को घर में बढ़ाता है, लकी सेवन नंबर पर जो पोदा आता है, वो है जेड प्लांट, जेड प्लांट एक रसीला यानि सकुलेंट प्लांट है, इसमें एक छोटी पत्तियों वाला, दूसरा बड़ी पत्तियों वाला आता है, बड़ी पत्तियों वाले खीचने वाला पोधा माना जाता है छोटी पत्तियों वाले को से बोनसाई भी बना जाती है डोलर प्लांट उसको बोला जाता है और बड़ी पत्ति वाले पोधे को जिसे क्रासुला भी कहते हैं फ्रेंड सी प्लांट भी कहा जाता है इसे गिफ्ट प्लांट माना जाता है पोजिटिव उर्जा लाता है और इसे अपने व्यापार में के कैस काउंटर पर रखना चाहिए गुड लक और लकी प्लांट है जादुई पोदा है साउथ वेट्स दिज़ा में इसे लगाना चाहिए ये बहुती सुब और सांती का प्रतीक पोदा माना जाता है तो साथियों आज हमने साथ जादुई लकी गुड लक ब्लांट के पोदों की बात की जिनकी वास्तो और फैंक सुई में बहुत मानेता है